नमस्कार and welcome to all of you in Global Lookout. दोस्तों रिसेंटली आप लोग कह सकते हो कि एक बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग न्यूज़ आई है। अभी ये हाल की ही न्यूज़ है, यहाँ पर आप लोग ये जो आर्टिकल है इसको देख सकते हो। दरअसल हुआ क्या है ना कि हाल में न्यूयॉर्क टाइम्स यूएसए का जो न्यूज़पेपर है उसने कुछ अपने पर्सनल इन्वेस्टिगेशन से कुछ फाइंडिंग की है और उसके बारे में बताया है, जिसको सुन के काफ़ी ज़्यादा जो शौक है वो लगा है कई लोगों को। और ये चीज़ मैं इंडिया में अगर आप लोग को बताऊं तो कोई चीज़ नया नहीं है, इसने जो जो क्लेम किया है वो कुछ नया नहीं है। इंडिया में पहले से इस चीज़ के बारे में पता था, इंडिया में पहले से इस चीज़ को लेके इन्वेस्टिगेशन जो है वो चल रहा था। लेकिन जब इस इन्वेस्टिगेशन को शुरू किया गया था इंडिया में, तो इंडिया की जो अपोजिशन पार्टी है वो साथ ही साथ विदेशी मीडिया भी जो थी वो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ कर रही थी इंडिया को कि इंडिया में जो फ्रीडम है वो नहीं है, या फिर इंडिया में आप लोग खुल के अपनी बात नहीं रख सकते, इस तरीके की काफ़ी ज़्यादा बातें की जा रही थी। लेकिन अब ये जो चीज़ें हैं ये सामने आ गई हैं और इसके बाद अब खुद ही आप लोग कह सकते हो कि वेस्टर्न मीडिया, वेस्टर्न कंट्रीज आप लोग खुद ही कह सकते हो कि इस चीज़ को क्लेम कर रही हैं। तो क्या है पूरा मामला मैं आप लोग को बताता हूँ यहाँ पर शुरू से। दरअसल हुआ क्या है ना कि न्यूयॉर्क टाइम्स ने अपने पर्सनल इन्वेस्टिगेशन के थ्रू ये पाया है, इस ये बताया एक न्यूज़ क्लिक जो कि इंडिया का एक मीडिया हाउस है वो एक नेटवर्क के थ्रू जुड़ा हुआ है चाइना से और चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसका propaganda india में चलाता है। ये चीज़ फिर से कह रहा हूँ, मैं नहीं कह रहा, यहाँ कहीं कुछ इधर उधर से न्यूज़ नहीं आई है, बल्कि न्यूयॉर्क टाइम जो कि यूएसए का न्यूज़पेपर है उसने अपने फाइंडिंग में ये पाया है। और सिर्फ इसी को नहीं, इस तरीके के बहुत से मीडिया हाउसेस को ऐसा कहना है न्यूयॉर्क टाइम्स का, जिसने इन्वेस्टिगेशन में पाया है कि वो लिंक्ड है ऐसे ही चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी से, या फिर आप लोग कह सकते हो कि वो जो है वो फंडेड है इनडायरेक्टली चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी से, जिसकी वजह से उनको ये चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी का जो प्रोपेगेंडा है आप लोग कह सकते हो उसको पब्लिश करना पड़ता है। और बात सिर्फ मीडिया हाउसेस की नहीं है, बल्कि अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन, अलग-अलग चीज़ों को अगर आप लोग देखोगे ना तो वो भी इस तरीके से जो है वो फंडेड है चाइना से, जिसके थ्रू चाइना अपने इंटरेस्ट का काम अलग-अलग कॉन्टिनेंट में, अलग-अलग कंट्री में कर पाता है। इस पूरी कहानी के जो कोर में आदमी है जिसके बारे में न्यूयॉर्क टाइम्स ने बताया है वो ये शख्स है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ये एक इंडियन अमेरिकन है जिसका नाम है NEVILLE ROY SINGHAM। जी हाँ, सिंघम नाम है इसका। और इसके बारे में पूरा बताया गया है कि ये जो बंदा है ना, पहली बात तो ये जान लो ये एक मल्टी मिलीनियर है यूएसए में, कि जो कंपनी थी थॉट वर्क, इसने इसको शुरू किया था कई साल पहले और ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल हुई थी। आज के टाइम पे इस कंपनी के अगर आप लोग देखो तो जो कस्टमर है वो है एक्सिस बैंक जैसी कंपनी, एक आप लोग जानते होंगे कि मेडिकल लाइन में जो सुपर जायंट है बेयर्स कंपनी, जर्मन की ये कंपनी है, जर्मनी कंपनी है ये। उसके अलावा अगर आप लोग देखो ना तो वॉलमार्ट हो गई, ऑस्ट्रेलिया की एयरलाइंस क्वांटो हो गई, इस तरह की बहुत सी कंपनीज आज के टाइम में इस थॉट वर्क जो इसने कंपनी शुरू की थी इसकी कस्टमर है। ये एक सॉफ्टवेयर कंसल्टेंसी कंपनी थी 2017 में, लेकिन ये जो शख्स है इसने ये कंपनी अपनी बेच दी थी।
लेकिन आज भी अगर आप लोग देखो तो ये एक मल्टी मिलीनियर हो सकता है, ये बिलीनियर भी हो, काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल पर्सन है ये। लेकिन उसके बाद होता क्या है कि इसकी जो आइडियोलॉजी होती है ना, जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी होती है इसकी, वो बहुत ज़्यादा फार लेफ्टिस्ट होती है, आप लोग ऐसा कह सकते तरीके के जो माइंडसेट है इसका वो है। इसके फादर से इसको ये माइंडसेट मिला है, फादर भी इसके एक अकेडमिशियन थे, काफ़ी ज़्यादा सोशलिस्ट विचारधारा के थे, कम्युनिस्ट विचारधारा के थे वो। उन्हीं के बाद अब ये भी जो आप लोग कह सकते हो सोशलिस्ट विचारधारा है, उनके फॉलोवर है। तो इनने किया क्या है कि काफ़ी ज़्यादा जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस है वो बना रखी हैं। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन आप लोग जानते होंगे कि अपने फ़ायदे के लिए जो काम नहीं करती बल्कि समाज में सुधार के लिए या फिर समाज में आप लोग कह सकते हैं कि कोई चेंज लाने के लिए जो काम करती हैं उनको कहा जाता है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। तो काफ़ी ज़्यादा इसने नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो है वो यूएसए में खोल रखे हैं। यहाँ पर आप लोग कुछ के नाम देख सकते हो। यूनाइटेड कम्युनिस्ट फंड एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अलावा जस्टिस एंड एजुकेशन फंड एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये एक दो नाम है। इसके अलावा और भी बहुत से आप लोग इस तरीके के कह सकते हो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो है वो या तो इसने खोल रखे हैं या फिर उसमें अपना जो इन्वेस्टमेंट है वो कर रखा है जिसके थ्रू उसको इन्फ्लुएंस करता है, या फिर आप लोग कह सकते हो कि ये जो फंडिंग है वो उन ऑर्गेनाइजेशन को प्रोवाइड करता है जिसके थ्रू भी आप ऑफकोर्स आप लोग समझ सकते हो कि ये इन्फ्लुएंस कर सकता है उनकी जो पॉलिसीज़ होती है, उनके जो काम करने का तरीका होता है उनको। अब यूएसए का जो रूल है उसके अकॉर्डिंग अगर आप लोग देखो ना तो ये जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं इनको अपने डोनर्स का नाम बताने की ज़रूरत नहीं है, इनको नाम रिवील करने की ज़रूरत नहीं है। इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा जो होता है वो इस शख्स को मिलता है। कोई किसी को भी पता चलता नहीं है कि ये डोनर है इस ऑर्गेनाइजेशन में और ये फिर पीठ पीछे अपने जो डोनेशन है वो इसमें करता रहता है। फिर होता क्या है कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इनने अगर आप लोग देखो तो दुनिया भर की जो कॉन्टिनेंट्स है, अफ्रीका हो गया या एशिया हो गया या फिर बाकी यूएसए भी, अमेरिकन कॉन्टिनेंट्स भी हो गए, यहाँ पर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है उनमें अपने फंड जो है डाल रखे हैं। वह कहने का मतलब है जो पैसा है वो देती हैं उन पॉलिटिकल पार्टीज़ को या फिर न्यूज़पेपर्स को, न्यूज़ चैनल्स को ये अपना पैसा देती हैं और उनके जो पॉलिसीज़ होती हैं, उनके जो डिसीजन होती हैं उनको इन्फ्लुएंस करती हैं। I hope आप लोग समझ गए होंगे कि ये जो नेवेली है ये फंड करता है इस अपने नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को जिसका ये ओनर होता है या फिर इसका आप लोग कह सकते हो फंड गया होता है जिसमें, या फिर लिंकेज होती है इसके किसी भी तरीके से उसमें, और फिर ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो है ये इसी फंड को डाइवर्ट कर देती है अलग अलग कंट्री में, दुनिया भर की कंट्री में, और इस तरीके के ऑर्गेनाइजेशन को ये फंड मिलता है जो कि चाइना के सपोर्ट में बात करते हैं, उनका प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश करते हैं और उनके अगेंस्ट में जो ऑर्गेनाइजेशन, जो ग्रुप्स, जो कम्युनिटी है उसको वीक करने का काम करते हैं, उनके खिलाफ उल्टा सीधा इल्ज़ाम, उल्टा सीधा क्रिटिसिज्म वो लगाते हैं। और इन सब कामों के लिए अगर आप लोग देखो तो ये नेवेली को पैसा कहाँ से मिलता है? ये मिलता है चाइना के कम्युनिस्ट पार्टी से।
ऐसा बताया जाता है कि आज के टाइम में ये जो शंघाई है वहाँ पर ये रहते हैं और को ग्रुप एक ग्रुप का नाम है जिसका काम है कि चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के बारे में पब्लिश करना, उसको प्रमोट करना, उसकी तारीफ करना, या फिर आप लोग कह सकते हो पूरी दुनिया में जो कम्युनिस्ट पार्टी की विचारधारा है उसको स्प्रेड करना, उसके बारे में आप लोग कह सकते हो कि लोगों का जो माइंडसेट है वो पॉजिटिव करना। इस तरीके के ये जो न्यूज़ आर्टिकल या फिर इस तरीके के जो स्टेटमेंट है, जो भी आप लोग कह लो इनके कंटेंट होते हैं वो पब्लिश करते हैं अपने इस गोल को अचीव करने के लिए। तो इस माको ग्रुप को इनका काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो है वो जाता है। ऐसे ही पूरा जो वेव है नेटवर्क का वो इनने बना रखा है अलग अलग कंट्री में अलग अलग कॉन्टिनेंट में, जहाँ पर पूरा जो फंड है वो चैनलाइज होता है इस नोडल पॉइंट के थ्रू, इस शख्स के थ्रू, और फिर इसके थ्रू जो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी है, ये चाइना ओवरऑल है आप लोग कह सकते हो, वो अपना प्रोपेगेंडा फैला पाता है या फिर उसका जो इंटरेस्ट है वो इससे फुलफिल हो पाता है। इसीलिए आप लोग अक्सर सोचते होंगे कि इतना हम लोग सुनते हैं कि चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है या फिर चाइना जो है वो डेप्टर पॉलिसी अपनाता है, दूसरी कंट्री को अपने जाल में फंसा देता है, तो दूसरी कंट्री ये फंसती क्यों जाती है, वो कुछ इसके लिए करती क्यों नहीं है? तो यही वो कारण है। चाइना जो है वो इन्फॉर्मेशन को हथियार बनाता है, इन्फॉर्मेशन को वॉर की तरह वॉर के लिए इस्तेमाल करता है अपने। जो दूसरे कंट्री के वीक पॉइंट्स है, आप लोग को पता होगा कि डेमोक्रेसी में एक चीज़ को सबसे ज़्यादा फोकस किया जाता है, एक चीज़ को सबसे ज़्यादा प्रमोट किया जाता है, वो है फ्री स्पीच। और ये कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी की वीकनेस भी कभी-कभार बन जाती है। तो इसी चीज़ को वीकनेस बना के डेमोक्रेटिक कंट्री का चाइना जो है पूरी तरीके से इस्तेमाल करता है और इसके थ्रू उनको कमज़ोर करने की कोशिश करता है। उसके यहाँ तो डेमोक्रेसी नाम की चीज़ है नहीं, वहाँ पर तो आप लोग चाहो भी तो कोई न्यूज़ इस तरह की कि कुछ गलत भी किया होगा चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी ने तो वो फैला सकते नहीं हो, वो पूरा रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी। तो ये फ़ायदा वो उठाता है दूसरी कंट्री में जो डेमोक्रेटिक कंट्री है, जहाँ पर न्यूज़ जो है उनको आसानी से नहीं रोका जाता है। अगर एग्जाम्पल के थ्रू इस चीज़ को समझना है तो इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल कोड पिंक करके एक ऑर्गेनाइजेशन है उसका है। ये दरअसल कुछ वुमेन्स का ऑर्गेनाइजेशन है जो इसी तरीके की सोशल चीज़ों के लिए प्रोटेस्ट करती हैं, इसके खिलाफ आवाज़ उठाती हैं। ये दरअसल शुरुआत में अगर आप लोग देखो ना तो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल थी चाइना को लेके। चाइना जो ह्यूमन राइट का वायलेशन करता है उसको काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करती हैं, या फिर आप लोग कह लो कि जो भी हांगकांग में एंटी डेमोक्रेटिक चाइना के एक्ट है उसको शुरुआत में काफ़ी ज़्यादा ये क्रिटिसाइज़ कर रहे होते हैं। लेकिन होता क्या है कि इस पे इन्वेस्टमेंट आता है इसी शख्स का, ये जो सिंघम है इनका, और इस इन्वेस्टमेंट आने के बाद ये जो पूरा इसका फंक्शन है कोड पिंक का ये बदल ही जाता है। ये तारीफ़ करने लगता है चाइना के पॉलिसीज़ की, चाइना की जो इतनी तेज़ी से डेवलपमेंट हुई है उसकी, और यहाँ तक कि आप लोग कह लो कि यूएसए को क्रिटिसाइज़ करने लगते हैं या फिर बाकी कंट्रीज़ को क्रिटिसाइज़ करने लगते हैं कि वहाँ पर एंटी एशियन रेसिज्म जो है उसको प्रमोट किया जा रहा है। प्लस जो इनकी ओनर है कोड पिंक की जो ओनर है वो आज के टाइम में आप लोग को मैं बता दूं इसकी वाइफ भी हैं। तो इस तरीके से ये जो पूरा आप लोग कह सकते हो इस ऑर्गेनाइजेशन है इसको टिल्टी कर चुके हैं, पूरा इसको इन्फ्लुएंस कर चुके हैं अपने इन्वेस्टमेंट से या फिर अपने रिलेशन से, जो भी आप लोग को समझना समझ सकते हो।
ना यहाँ पर फिर आता है इंडिया की बात। इंडिया में इस चीज़ को लेकर क्यों इतनी बात हो रही है, इंडिया का क्या इशू है, मैं बताता हूँ आप लोग को। दरअसल क्या है ना कि ये न्यूज़ क्लिक नाम का एक न्यूज़ चैनल है, आप लोग ने इसके बारे में सुना भी होगा, इसका यूट्यूब चैनल भी है, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। इंडिया के Enforcement Directorate ने 2021 में क्या किया था कि इसके खिलाफ कुछ केस फाइल किए थे, कुछ और जो सर्च है इन्वेस्टिगेशन है वो शुरू किए थे। उसमें कहना था ईडी का कि 30 करोड़ से ज़्यादा रुपए जो है वो इस ऑर्गेनाइजेशन है, इस न्यूज़ क्लिक चैनल ने चैनल ने नहीं, इसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है पीपी न्यूज़ क्लिक, उसने रिसीव किए हैं अननोन सोर्स से, इलीगल सोर्स से, या फिर आप लोग कह सकते हो कि अनइथिकल जो सोर्स है उससे। तो मनी को लॉन्ड्रिंग का इस पे केस फाइल होता है, उसके बाद ये जो इन्वेस्टिगेशन है वो शुरू होती है और मल्टीपल इसके जो प्रेमाइसेस थे, जो जो ऑफिसेज इसके थे या फिर जो जो आप लोग कह सकते हो बिल्डिंग्स पे इसका ओनरशिप थी, वो सब सर्च किए जाते हैं। और कहा ये जाता है कि ये जो शख्स है ना, जिसका नाम आया अभी अभी फिर से सिंघम, इसके जो ये चार ऑर्गेनाइजेशन है, ये यहाँ पर आप लोग नाम देख सकते हो, इस ऑर्गेनाइजेशन से इस शख्स ने 28.29 करोड़ जो है वो ट्रांसफ़र किए हैं पीपी न्यूज़ क्लिक को, जो कि इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है। और 2018 से पहले भी ये बताया जाता है कि वर्ल्ड वाइड मीडिया होल्डिंग के थ्रू ये जो न्यूज़ क्लिक है इसको 9.59 करोड़ का जो ट्रांसफ़र है वो किया गया है। तो टोटल मिला के आप लोग यहाँ पर देख सकते हो 30 करोड़ के आसपास ये हो गया। इतना पैसा इसके पास आने का और ऐसे इलीगली या फिर कुछ आप लोग कह सकते हो कि सस्पिशियस तरीके से आने का, सस्पिशियस सोर्स के थ्रू आने का ये जो इल्ज़ाम है वो इस पे लगता है। यहाँ आप लोग पूरा देख सकते हो किस ऑर्गेनाइजेशन से कितना पैसा आया है पीपी न्यूज़ क्लिक को। ये चारों ही ऑर्गेनाइजेशन आप लोग कह सकते हो और ये पांचों भी वर्ल्ड वाइड मीडिया भी जो है इसमें कहीं ना कहीं आप लोग को जो इन्फ्लुएंस है वो इस शख्स का, सिंघम का मिलेगा। तो ये उस समय इल्ज़ाम लगता है न्यूज़ क्लिक पे। और उसके बाद ये कहा जाता है कि न्यूज़ क्लिक को ये जो पैसा मिला इसने क्या किया कि इसका कुछ पैसा एक जो भीमा कोरेगांव केस आप लोग को पता होगा हुआ था कुछ साल पहले, ये केस अभी भी चल रहा है काफ़ी ज़्यादा, इसमें अभी भी जो कंट्रोवर्सी है वो होती है। इसमें एक अक्यूज जो है गौतम नवलखा, इनको कुछ पैसा जो है वो ट्रांसफ़र किया गया था। बीस पॉइंट पाँच तीन लाख जो रुपए है वो बताया जाता है इनको ट्रांसफ़र किया गया था। दूसरा फिर ये कहा जाता है कि इंडिया की जो कम्युनिस्ट पार्टी है सीपीआई, उसकी भी एक पार्टी के मेंबर है बपदीता सिन्हा, जो कि आईटी सेल चलाते हैं, आईटी सेल में इस पार्टी के मेंबर है, उनको भी काफ़ी ज़्यादा पैसा जो है इस तरीके से ट्रांसफ़र किया गया है। तो इसीलिए ईडी ने जो इन्वेस्टिगेशन है वो शुरू की थी और न्यूज़ क्लिक पे जो केस है वो भी फाइल किया गया था। ये केस कोर्ट में चल भी रहा है। और इसी के बाद आप लोग देखोगे ना तो हुआ क्या था कि उस समय अपोजिशन ने काफ़ी ज़्यादा गवर्नमेंट को टारगेट किया था कि इंडिया में जो मोदी गवर्नमेंट है वही केवल अपनी न्यूज़ पब्लिश कर पा रही है और बाकी भी ये जो क्रिटिसाइज़ करने वाली न्यूज़ चैनल से क्रिटिसाइज़ करने वाली जो मीडिया हाउसेज है उनके खिलाफ ईडी को हथियार बना के इस्तेमाल किया जा रहा है मोदी गवर्नमेंट द्वारा। और इस न्यूज़ क्लिक के अगर आप लोग यूट्यूब पेज देखोगे ना या फिर आप लोग इसके जो आर्टिकल्स है वो भी देखोगे तो उसमें कम्प्लीटली बैशिंग की जाती है इस समय की जो करंट गवर्नमेंट है इंडिया की, यानी कि मोदी गवर्नमेंट की। यहाँ पर कुछ जो इसके कंटेंट है वो आप लोग देख सकते हो। पैलेस्टाइन की तारीफ ये करता है और बहुत ज़्यादा जो आप लोग कह सकते हो कि कश्मीर का इशू है वो उठाता है कि कश्मीर में अभी भी शांति नहीं है। इस तरीके की काफ़ी ज़्यादा कंटेंट जो कि कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा सकते हैं इस समय की करंट गवर्नमेंट को, उस तरीके के ये पब्लिश करता है। अब कहने को तो ये कुछ भी कह सकता है, इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, यहाँ पर गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ करना मना नहीं है, लेकिन ये जो चैनलाइज किया गया है फंड का, इसके थ्रू फंड आया इसमें, इसको लेके काफ़ी ज़्यादा सवाल उठता है कि क्या चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी है वो इंडिया में न्यूज़पेपर्स जो है, न्यूज़ चैनल जो है उनको फंड कर रही हैं। ये एक सीरियस कंसर्न है। इसीलिए अगर आप लोग देखोगे ना तो अब जो राहुल गांधी है या फिर कांग्रेस जो है उनके खिलाफ काफ़ी ज़्यादा अटैक हो रहा है। पार्लियामेंट में भी ये बात पहुँच चुकी है, पार्लियामेंट में भी काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया है कांग्रेस पार्टी को, राहुल गांधी को। ये कहा गया कि इनका इकलौता काम ये है कि ये इंडिया को तोड़ने की कोशिश या फिर चाइना को आप लोग कह सकते हो कि मजबूत करना और इंडिया को वीक करने की कोशिश जो है वो कर रही है। अनुराग ठाकुर जो जो है उनने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि जब डोकलाम इशू चल रहा था तब राहुल गांधी जी गए थे चाइनीज़ डिप्लोमेट से मिलने। राजीव गांधी फाउंडेशन जो है इसको चाइनीज़ डोनेशन काफ़ी ज़्यादा मिलता है। उसके अलावा चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी जो है उनके से काफ़ी अच्छे रिलेशन है इंडिया के कांग्रेस के। इवन की ये ये भी कहते हैं कि एक एमओयूज दोनों में साइन हुआ था जिसमें कांग्रेस ने ये कहा था कि हम लोग इंडिया में एंटी चाइनीज़ जो पोजीशन है, एंटी चाइनीज़ जो ओपिनियन है उसको डेवलप ना होने देने के लिए काम करेंगे। और ये कहते हैं कि राहुल गांधी या फिर कांग्रेस जो हो गया ये भी इंडिया को तोड़ने के लिए चाइना की तरह ही काम करते हैं। तो ये सब हुआ है इस न्यूज़ न्यूयॉर्क टाइम्स का जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें भी इस चीज़ को क्लियर कर दिया गया, इस शख्स के बारे में भी, इस न्यूज़ क्लिक के बारे में भी। और अब इस चीज़ पे आप लोग कह सकते हो कि जो ये न्यूज़ क्लिक है इसने भी अप, अपना जो स्टेटमेंट है वो रिलीज़ किया। इसने कहा कि इस तरीके के सारे जो इल्ज़ाम लग रहे हैं न्यूज़ क्लिक पे वो बेबुनियाद है, इस तरह की कोई भी बात नहीं है। तो let's see आगे क्या निकल के सामने आता है। कोर्ट में ये जो पूरी प्रोसीडिंग है, पूरा ये जो चीज़ है वो चल रहा है। आगे कोई न्यूज़ इस पे आएगी तो मैं उसके लिए वीडियो बनाऊंगा। अभी इस वीडियो को मैं करता हूँ यहाँ पर ख़त्म। I hope video आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.